एक blind girl को लगा कि operation के बाद उसके सारे problems मिट जाएंगे उसके चाहने वालों के secrets ने उसे और भी darkness में ठकेल दिया Hello friends, आज मैं आपको All I See Is You ये 2016 के एक thriller Hollywood movie explain करने वाला हूँ ये movie जो starting में romantic relationship के साथ शुरू होती है slowly slowly एक dark turn लेती जाती है तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर देजिए अब इना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमें एक couple दिखाये जाता है हमारी main character का नाम है Jina और उसके husband का नाम है James characters की motive जानने के लिए इनकी relationship में हम deep dive करेंगे movie शुरू होते हैं हमें पता चल जाता है कि Jina blind है आज Jina को उसके sister का call आया जिसे हमें पता चलता है कि आज ही के दिन उसकी family का accident हुआ था इसी accident में Jina ने अपने आखे खो दी थी इस accident को बहुत सारे साल हो चुके है इसके जख अब तक भरे नहीं आज Jina के eyes को दिखाने के लिए ये doctor के बास जा रहे थे James Jina से बहुत ही प्यार करता है तो ज़रा नर्वस था क्योंकि आज उनने पता चलेगा कि क्या Jina फिल से देख सकती है या नहीं डॉक्टर ने eyes वगरा चेक किये Jina का एक आए पुरा बरबाद है पर एक आख से वो कुछ न कुछ देख पाएगी ये दोनों इस नियूर से बहुत ही खुश थे operation के लिए ये waiting list में है Jina बहुत ही अच्छा गाती है और गिटार भी अच्छा बजाती है तो इस चोटी लड़की को वो लेसन दिया करती है Jina बीचरे कुछ देख नहीं पाती और अपने काम करते करते Jina को अपने office में ज़रा लेट हो जाता है कभी-कभी Jina बहुत ही जादा डर जाती है James के घर आने पर उसे बहुत अच्छा लगता है एक दिन James के घर आने पर Jina ने James को पास बुलाया पुछा तुम्हें मेरा इतना खयाल रगना पड़ता है क्या तुम्हें तकलीफ नहीं होती है James कहता है तुम्हारा खयाल रगने से मुझे स्पेशल लगता है नेक्स जे जीना स्विमिंग पूल गई हुई थी वही पर शावर लेते हुए उसका पिरेड आ गया उसकी फ्रेंड इसके लिए उसे हेल्प करती है जो भी आज हुआ कि वह अपना खुद का बलड देख नहीं पाई इस बात से वह बहुत ही जादे इंबरेस थी James गर पर आया तो उसने एक जटके में पहचान लिया कि हुआ क्या होगा उसका मूट ठीक करने के लिए कहता है चलो हम कही बहार चलते है ये दोनों फिर कलव आये जीना बहुत डांस करती है James को भी फोर्स कर रही थी पर James को डांस करना अच्छा नहीं लगता वो इस पर गुसा हो गया कहता है कि हम सब पागोलों की तरह लग रहे है जीना का वे मूट चला जाता है वो उसे बाथरूम ले जाने के लिए कहती है जब वो आपस आये तो James आसपास नहीं था उसे पुकारती है चिलाती है पर James उसे आवाज नहीं देता उसे as a punishment तड़पता देख रहा था बाद में उसके पास आ गया यहाज राज जब घर पर आये तो जीना को hospital से call आता है आज उसका operation करने वाले है operation successful हुआ और जीना ने James को first time देखा यह दोनों बहुत खुश थे जीना ने world जिस तरीके से imagine किया था यह ज़रा अलग था वो कहती है तुम ज़रा अलग लगते हो James ने पूछा क्या तुम्हारी imagination से कुछ गलत हो क्या मैं सही नहीं लगता जीना गहती है तुम बहुत अच्छे लगते हो पस सेव ज़रा different हो डॉक्टर ने ने eye drops वगरा दे दिये थे जीना गहती है इस सब कुछ कितना colorful लग रहा है James उसे फिर और भी ज़्यादा colors दिखाने के लिए डारेक्ली फुलो के market में लेकर आया ये day जीना के लिए बहुत ही beautiful था जब वो घर आये तुसे अपना पुरा घर ही अलग लगता है उसे नहीं लगता कि उसका खुद का घर है James जीना के पास आया कहता है अब हम holiday के लिए जाएंगे जावर वो अपने honeymoon के लिए गए थे वोई पर फिर से जाने वाले है जीना ये surprise सुन कर बहुत ही जादा खुश थी रात में दोनों फिर intimate हो जाते है जीना आप सब कुछ देख सकती है तो James को बहुत ही अजीब लगा जीना भी ये सब कुछ समझ गई अगले दिन अपने holiday के लिए निकल पड़ते है James ने कहा कि हमारे honeymoon पर हमने जो room book किया था वही room मैंने फिर से book किया है यहाँ का नजरा जीना को बहुत beautiful लगा उससे लगता है कि उनके honeymoon से ये room जड़ा अलग है James बता रहा था कि ये same है पर जीना कहते है कि मैंने इसे fill किया है ये वो नहीं अगले दिन ये दोनों बोटिंग के लिए आए James आता था कि दोनों एक ही बोट में बैठे जीना को अब आखे मिली है तो खुद explore करना चाहते है वो सारा nature enjoy करते हुए आगे बढ़ती चली गई रात में फिर ये दोनों डिनर के लिए आए जब जीना ड्रिंक लेने के लिए के तो किसी stranger के साथ बात कर रही थी ये James को अच्छा नहीं लगता वो वापस आए तो James पुछता है कि वो कौन था जीना ने कहा कि वो अपनी वाइफ के साथ हनीमून पर आया हुआ है हमारे हनीमून पर हमारे पास जो रूम था या अब उन्हें मिला है James अभी मानता नहीं तो जीना कहते हैं हम manager से बात करते हैं James ने फिर कहा कि मुझे पता है इसलिए उसने जूट कहा था उसे सिर्फ सब कुछ चीज़े परफेक्ट चाहिए थी इसलिए उस जूट कह रहा था रात में जब ये दोनों घर पर आ रहे थे तो एक कबल को passionately intimate होता देखा जीना भी James के साथ आज यही सब करना चाहती थी उसने उसके हाथ टाइ कर दिया ये James को बहुत ही ज़ादा uncomfortable लगता है जीना उसके साथ intimate होने का टाइ करती है पर James बहुत ही ज़ादा चिट गया था ये सब चीज़ें रेकॉर्ड भी कर रही थी अगली दिन फिर ये दोनों जीना की सिस्टर से मिलने के लिए गए ये दोनों सिस्टर मिलकर बहुत खुश थे सिस्टर गाजवर्ण ये बहुत ही स्टेट फॉरोड होता है वो मेशा अडल जोक वेगरा करता रहता है तो James को इससे ज़रा uncomfortable लगता है रात में ये सब घुमने के लिए जा रहे थे जीना ने एक beautiful चाड्रेस पहना पर ये James को अच्छा नहीं लगता जे लगता है कि जादा revealing है उसने उसे कहा कि पहले तो तुम कभी भी ऐसे गबड़े पहना नहीं करती थी जीना blind थी तो अपने आपको उसने discover नहीं किया था तो आप हो ये ही करना चाहती है वो James को कहती है ये सब सिर्फ मैं तुमारे लिए करती हूँ रात में घुम्दे घुम्दे एक street club जैसे जगा परे गए जीना James को उसके साथ चलने के लिए कहती है पर James कहता है कि मैं बाहर ही रोखता हो तुम्हें जाना है तुम जा सकती हो ये जब वापस आए और street से चल रहे थे तो जीना को किसी ने छेडा इस पर वो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो गे जीना के sister के husband ने इन लड़कों को बहुत मारा जीना गुस्सा थी कि James ने उसके लिए कुछ भी नहीं किया रात में जीना की sister और husband intimate हो रहे थे जीना और James का जगड़ा हुआ है तो सिर्वे आवाज सुनते है अगली दिन ये सब मिलकर जीना के parents का accident जहाँ पर हुआ था उस जगा पर जाकर आते है जीना इस जगा को फिर से देखकर अपने life में move on होना चाहती है इसके बाद इनका holiday खतम हुआ जीना घर आने पर कहती है हमें कहीं और रहने के लिए जाना चाहिए एगर उससे अपना नहीं लगता James इस बात को ज़्यादा सिर्यस नहीं लेता उससे तो सब कुछ ठीक ही लगता है रात में जीना की सोने के बाद James ने उसका tablet चेक किया James के साथ intimate होते बद उसने record किया था यह उससे बहुत ही जादा अजीब लगता है पर उसने एक चीज़ इस टेब में notice की वो थी कि जीना ने अपने आग पर जरा हाथ लगाए था ओपरेशन के बाद अभी भी उसे थोड़ा सा इरिटेट हो रहा है James चाहता है कि उन्हें एक बेबी हो पर इसके लिए उने प्रॉलमस आ रहे थे यह फिर डॉक्टर से चेक करवाते है तो डॉक्टर James से कहते है तुम्हारा स्पर्म कौन बहुत ही लो है सायद तुम कभी फादर बन नहीं पाऊगे इसके बाद नेक सिन में जीना पार्क में आई हुई थी यही पर वो डैनियल से मिलती है डैनियल उसके स्विमिंग बूल पर काम करता है उसे बता चला कि जीना आप सब कुछ देख सकती है वो उसे कॉफी के लिए पुछता है पर जीना ने उसे मना कर दिया आज घर आते वगद जीना ने अपने हेर्स डाइ कर लिये थे यह जेम्स को बहुत ही अजीव लगता है उसे जो लगता है यह बात तो चुपा नहीं पाता जीना ने उसे डिनर के वक्त पुछा यह जब मैं ब्लाइंड थी क्या तुम्हें जादा अच्छी लगती थी जेम्स कहता है यही सवाल में तुमसे पूछ सकता हो जेम्स इस बात पर कन्फ्यूस था जो भी चेंजस हो रहे है यह उसे सही नहीं लगते है अल्ली दिन जीना उनके लिए न्यू घर देखने के लिए गई इसके बारे में वो जेम्स से बात करती है एक दिन अचानक से जीना को अपनी आखों में प्रॉलम आना स्टार्ट हो गया वो डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर गहते है तो मैरी आखों में रिजेक्शन हो रहा है वो कुछ न्यू ड्रॉप्स प्रिस्क्राइब करेंगे कुछ दिन बीत गए और जीना की वीजन फिर से वापस जा रही थी वो बहुत ही जादा इस चीज से डिस्टरब हो जाती है एक दिन उसे जेम्स के साथ पार्टी में जाना था तो रोने लग गए जेम्स उसे सहारा देता है उसी के साथ रुखता है निक्सिन में फिर से जीना को हम उसके डॉक को पार्ग में घुमादावा देख सकते है उसका डॉक ओर्ड हो चुका था तो हीट की वज़े से उसे बहुत ही तकलिफ हो रही थी यहाँ उसे पार्ग में फिर से डैनियल मिला डैनियल कहता है कि मेरा घर पास ही है वही वो डॉक को ले जाएंगे और उसका जरा आराम होगा इन्होंने ऐसा ही किया जब जीना यहाँ से जा रही थी तो डैनियल उसे किस कर लेता है जीना की आखे वापस आने के बाद जेम्स और उसमें कोई भी कॉंटेक नहीं था किसी वज़े से वो डैनियल के साथ इंटिमेट हो गई जब वो घर आए तो उससे बहुत ही बुरा गरा था वो जिस घर के बार में बात कर रही थी जेम्स ने जाकर आज उस घर को बाय कर लिया है उसे और भी बुरा लगता है नेक से इन्वम देखते हैं कि जीना जी स्टूड़न को पढ़ा दी है उसके स्कूल में प्रोग्राम था इसके लिए जब वो प्रैक्टिस कर रह तो घर में चोरी हो गई थी उसका डॉग उसे कहीं भी नहीं मिलता वो जेम्स को कॉल लगा दिया है जेम्स ने हर जगा पर ढूनने की कुशिश किये पर कहीं भी उसे नहीं मिलता पाक में जेम्स डैनियल से मिला डैनियल ने का अगर मुझे दिखता है तो मैं आपको कॉल क करूंगा जेम्स ने डैनियल को जीना से इंट्रोड्यूस करवाया इन दोनों में ऑक्वर्ड नेस था तो जेम्स समझ गया कुछ ना कुछ तो गड़बड है वह से कंफरेंट करता है पर जीना कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं डैनियल जीना के साथ अपनी रिलेशनशिप कंटीन स्काई है वो जीना का बहुत खैल रखता है स्लोली स्लोली जीना की वीजन फिर से चली जेम्स और उसमें जो पहले रिलेशनशिप हुआ कर दी थे उसी तरीके से फिर से अच्छी हो गई जेम्स वंडर करता है कि क्या सर्च में जीना को कुछ भी नहीं दिखता उसके सामने नोटिस किया जीना के आयड्रॉप्स उसने लिये ही नहीं डॉक्टर ने उसे जो न्यूट्रॉप्स दिये थे यहीं वो हमेशा से ले रही थी जेम्स जब घर पर आया तो जीना उसके लिए लेटर छोड़ कर गई है यह लेटर एक्च्छल में डैनियल ने जीना को दिया इसमें लिखा है तुम्हारे डॉक को में चुरा रहा हो यह तुम्हारी मेरे पास एक निशानी रहेगी जीना जेम्स को उसके और डैनियल के बारे में बताना चाहती थी जीना के स्टूडन की प्रोग्राम पर जेम्स भी पहुशता है जीना जब यहां परफॉर्म करती है तो उसने जेम्स के आखों में आग डाल का परफॉर्म किया उसे सब कुछ दिख रहा था जीना को जबसे दिखने लगया था वैसा है जेम्स को जरा अनकांफुडिब लग रहा था उसने जब वीडियो टेप देखी नोटिस किया कि जीना के आखों में कुछ प्राउल्ब ह मारा है तो उसने उसके डौज पदल दिये उसे फिर से ब्लाइंड करने का उसका प्लाइन था जिना को इस सब को समझ में आ गया वो उसे फाइनली छोड़ देती है जेम्स अकेला ही जब रात में ट्राइव कर रहा था तो उसने जो मुवी किया इस वज़े सो डिस्टरब हो जाता है खुदी अपनी गाड़ी एक ट्रक से टकरा कर उसने खुद बेबी हुआ है उसका फेस हो देखती है और इसे के साथ यह मुवी एंड हो जाती है हम जैसे हमेशा से थे लोग एक्सपेट करते हैं कि हम वैसे ही रहेंगे वक्त के साथ आदमी बदलता जाता है एक्सेप्ट करना कुछ लोगों के लिए हार्ड हो सकता है पर उनके लिए हमें खुद बदलना नहीं चाहिए इसे के साथ आज का वीडियों हम खतम करते हैं अगर आपका अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुविस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दानों मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एकने मुविस के साथ तब तक रिठे थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे